चलिए गोड इवनिंग नमस्कार सभी को जैहिन चलिए अवाज आ रहे हैं एक बार किलेर कर दीजे चलिए आ रहे है और जितने लोग पहले जुड चुके हैं एक बार वीडियो को लाइक कर दीजे जल्दी से जितने लोग जुड चुके हैं एक बार जल्दी से वीडियो को दिया गया है कि हरपा सब्भिता के एक हिससे लोथल की खुदाई की खोच किसने की थी चलिए हिस्ट्री का जो उने topic wise पड़ाया था तो यह question आपको देखने को मिला था जोकि आपके model paper में भी कोर्शन आपको देखने को मिल चुका है तो चलिए बताइएगा हडपा सबिता के एक हिस्से लोथल की खुदाए की खुच किस ने की थी यहाँ पर आपसन आ रहा है सी नंबर एस आर राओ कह रहे हैं चलिए सभी का जवाब यहाँ पर सही है बिल्कुल जवाब सही है एस आर राओ आपसन बनेगा यहाँ पर आपका सी नंबर राइट आपका जवाब हो जएगा ठीके ना यहाँ पर लोथल जो कि आप दे सकते हैं कि हडपा कालीनिक बंधरगा हुआ करता था ठीके आपसन आपर सी हो जएगा और अगला कोशन दिया है सिंदू सब्विता में घोडे की अस्थियों का आउसेस कहां मिला बनवाली में चंहुदुडो में सुतकांग ड़ोर में या सुरकोट दा में चले यहाँ पर जवाब आ रहा है option D और option C लेकिन इसका right answer क्या बनेगा यहाँ पर बनेगा option D सुरकोट दा में ठीके option बनेगा आपका यहाँ पर D नमर आपका हो जएगा यह काँ पर पड़ता है तो गुजराद के कच जिले में इस्तित है काँ पर इस्तित है गुजराद के कच जिले में है जहां घोड़े की अस्तियां और एक कब्र के आउसेस आपके यहाँ पर मिले हैं ठीके चलिए आते हैं लिए question को और question आपसे इलग दिया गया है सत्रपत ब्राम्hlड और तैस्ति ब्राम्उड की ब्राम्भर मूल पाथ है चलिए यहाँपर देख सकते हैं कि जो हमने यहाँपर हिस्टरी के कोशन आपको पढ़ाया था वही यहाँपर देख सकते हैं लेहाँपर में कोशन देखने को आपको मिल लए है तो चलिए यहाँ पर 3 का option आना सुल हो गया है यहाँ पर option आपका 3 का हो जाएगा यहाँ पर आपका D number यह आपके यजूर वेद में किसमें यजूर वेद में option आपका D हो जाएगा हमने आपको अता दिया इसलेबस आपका limited है और question आपको 100% repeat होंगे जो हम आपको पढ़ाएंगे भी अगला question दिया है बुद्ध को महा पर निर्वान कहाँ प्राप्थ हुआ था बुद्ध को महा पर निर्वान कहाँ प्राप्थ हुआ था चलिए जवाब दीजे बुद गया कुसी नगर, राजगरह या वैसाली महा पर निर्वान मतलब होता है इनको जो म्रत्यू है न यहाँ पर option जो प्राण त्याग ने की आपके थी यही आपका है option आ रहा है यहाँ पर फोर का B नंबर आपके कुसी नगर में option आपका right हो जाएगा यहाँ पर B नंबर कुसी नगर में जवाब इसका right हो जाएगा ठीक है न देखो अगर हम आपसे पुछे बुद्ध से बुद्ध से दो तीन question यह होते हैं कि जन्म पुछेगा तो जन्म कहा हुआ था लुंबनी नेपाल में हुआ था ग्राह त्याग हाना जिसे माह बनिसकुनर कहते हैं राजगरा में हो जाएगा ग्यान की प्राप्ति कहां होई थी तो बोध गया बिहार में होई थी और मुरत्यू जिसे बोज़ाता है महापर निर्वाण हो कहां पर आपकी कुछी नगर में नेश कोशन आप से दिया गया है असोग के प्रधान सिलालेखों में सबसे बड़ा सिलालेखिनमे से कौनसा है चलिए बताएगा 11 12 13 14 चलिए ऑप्वसन आ रहा है यहाँ पर आपका थर्ड अंबर मतलब 13 सिलालेखिनमे सबसे बड़ा है जिसमें असोग के सासन के आठमे वर्स होने वाले कलिंग युद्ध का वर्डन भी यहाँ पर मिलता है हना जो असोक ने कलिंग युद्ध लड़ा था उसका वर्डन भी यहाँ पर देखने को मिलता है नेस कोशन दिया है भूदान आंदोलन के प्रवर्तक किन्हें माना जाता है भूदान आंदोलन के किन्हें माना जाता है 6 का जवाब देना है चरे यहाँ पर जवाब आ रहा है option D number विनोबा भावे तो आपका जवाब बिल्कुल सही हम लोग कर देते हैं option D विनोबा भावे आपका जवाब यहाँ पर राइट हो जाएगा next question दिया है क्य अठारा सो सत्तावन के प्रथम सुतनता विदो संगरा में भाग लेने वाले प्रसिद महिला सुतनता से ना नी कौन थी चलिए बताईएगा आठाट सतावन के प्रथम सुतनता विद्रो संग्रा में भाग लेने वाले प्रशिद्ध महिला सुतनता सेनानी कौन थी कर्श्टूर्वा गांधी भीकाजी कामा सरोजिनाइडो या बेगम हजरत महल आठाट का जवाब बिल्कुल सही है आपने अंसर बिल्कुल सही चुना है यहाँ पर 1924 में कहाँ पर बेलगाओं का जो आपका अद्वेशन हुआ था हना बेलगाओं अद्वेशन में इन्होंने भाग लिया था जो की 40 में हना 40 में अद्दच के आपकी चुने गए थे आगला कुछना आप से दिया है राष्टी गान सर्वथम कब और कहां गाया गया चलिए जवाब बीजे गुड एउनिंग गुड एउनिंग नमस्कार गुड एउनिंग चलिए टाइम टेबल आपको दिया गया है टाइम से आया करिए चलिए राष्टी गान सर्वथम कब और कहां गया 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 नाइन को उप्षन देना है और नाइन को उप्षन आ रहा है यहाँ पर आपका D नमबर चलिए और बताए कोई B नमबर चलिए B नमबर आ रहा है किसी का A नमबर आ रहा है 27-1911 26-1931 जवाब क्या बनेगा तो और वाप्षोनideogy चलिए दस कोँभाना है यहाँ परण रहें और व्याहत और अ यहाँ पर नेता के रूप में पूछा गया है ओधकी इतां घूंप और नहीं रहे हैं तो फिरिफ Kensete सिरे sixty धंत क्रासर धुथं दे ज़ंधा chas अपका जब राइट हो जाएगा तिक है ना याद रही गा और यह अगर पूछा जाए कौन थे तो आपके महातंमा गांधी के राजनीती गुरू कौन थे तो आपके याँ पर गोपाल करस्गोखले इसका जवाब आपका राइट हो जाएगा ठेके चलिए आते एंगले question को और question दिया है भारत ने प्रतवी के धरातल का कितना प्रशत घेरा हुआ है अथात जो भारत है भारत का जो प्रतशत है धरातल का हो कितना है चले 11 का जवाब दीजे चले 11 का option आ बिल्कुल जवाब सही है कई बार आपने पड़ा भी होगा सभी का जवाब लगवक सही है और अपका बने गड़ी 2.0 प्रिसद भाग ये घेर हुए है जो कि आपका भारत में है हना अगर पूछे जनसंख्या की इसाब से हना अगर पूछे जनसंख्या की द्रश्टी से भार प्रतवी के भूबात का कितना है तो 17.5% ये आपका क्या है जनसंख्या की इसाब से है नेस कोशन दिया है भारत का विश्व में छेत्रफल के आधार पर कौन सा इस्थान है दूसरा चोथा चटाओ या सातवा चलिए जवाब आ रहे हैं यहाँ पर आपका डी नंबर चीन अमेरिका प्राजील आस्थ्टालिया हाना पिर आपका विश्व का जवाब क्या होजेगा जल्दी से जवाब दीजे यहाँ पर सही जवाब क्या होजेगा चलिए यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा चलिए तो देखो यहाँ पर option क्यों सार आपको बताना है option क्यों सार आपको बताना है यहाँ पर देखो option आपका हो जाएगा d number आपका पुद्चेरी हो जाएगा क्या हो जाएगा इसका आपका पुद्चेरी हो जाएगा जवाब इसका सही हो जाएगा पुद्चेरी हो जाएगा देखो यहाँ पर देखो जो अभी अभी आपका अपडेट आया है जो आपका अभी अभी अपडेट है उसमें से अगर पुछे सबसे पहले इस्थान किसका आता है तो जम्मू और कस्मीर का देखो आप्सन में ऐसे तो दिया नहीं गया है आप्सन में तो इतना दिया नहीं गया है तो जम्मू भारती प्रायद्यूक की सबसे उंची चोटी यहां पर कौन सी है यह आपको बताना है चलिए 14 का जवाब इन में से क्या हो जेगा चलिए 14 का जवाब इन में से क्या बन जाएगा तो option आर रहा है यहां पर आपका B number इसका राइट अंसर क्या बन जाएकब चुले चुले नेस कोज़े नाप से दिया है निम्रीकित में से कौन सी जील मड़ीपूर मेंचती थे? भीमताल, लोकटक, मिरिक या सेचल चले यहाँ पर आपका जवाब सई क्या हो जाएगा? चले जवाब यहाँ पर आने शुरू हो गए है 15 नमबर में और आपसन यहाँ पर आ रहा है आपसन भी आ रहा है यह मड़ीपुर की जो आपकी जील है आपकी लोकटक जील है जो की कैसी जील है यह आपकी मीठे पानी की जील है कैसी है यह पुरूतर भारत की देखिए 7 sister जो आपके हैं उनमें से सबसे बड़ी जील देखा जाए पुरूतर भारत की तो आपके मीठे पानी की जील कौन है लोकटक जील है और इसी जील के बीच में एक आपका राश्टी उध्यान है जिसका नाम है केबुल नाम जाओ हाना केबुल केबुल नाम जाओ जिससे का जाता है कि विश्व का तैरता हुआ एक राश्टी उध्यान किस में है तो आपके लोकटक जील में है केबुल नाम जाओ है नेस कोशन दिया है भारती अर्थव्योस्था का मेरदन कौन सा चेत्र है चले यहां पर आपका सही जवाब क्या बन जाएगा सही जवाब क्या बन जाए ठीक है चले आते एक लिए कोशन को रोकोशन दिया है भारत में राश्टी आय का आकलन करने वाली संस्था कौन सी है रिजर वैंख है क्या चले योजनायोग है वितायोग है कौन सा है चले सत्रक आप्शन बन जाएगा यहां पर आपका डी नमबर यहां पर एक इंद्री सा आकलन करती है ठीक है चलिए आते एक लिए कोशन को रोकोशन दिया है निम्रिकित में से किस क्रांती ने तिलहनों के उत्पादन में ब्रध्धी उत्पन किया है तिलहन उत्पादन आपसे पूछा गया है कौन सी क्रांती से संबंदित है यहां पर तिलहन से संबंदित आप दुद्पादन से संबंदित आपकी है के लिए रहे ना इतना point के लिए है अच्छा स्वन करांति अगर पूछे स्वन करांति किस से संबंदित है यह संबंदित है बागवानी से संबंदित है ठीक है चलिए अगला question दिया है भारत की 12.5 योजना का मुख्य उद्देश क्या भारत की जो 12.5 योजना थी इसका उद्देश क्या था यहां पर 19 नंबर में चलिए 19 नंबर में तो देखो यहां पर सबसे तेज मतलब तेज सतत और अधिक समलित विकास इसका option बनेगा यहां पर आपका D नंबर जवाब आपका राइट अंसर क्या बन जाएगा तो याद रिखे इसका राइट अंसर आपका होता है यहां पर आपका D मतलब 10 सदर्शन की आवस्यक्ता होती है सहकारी समिती लोगों का एक ऐसा संग है याद रिखे सहकारी समिती है क्या तो सहकारी समिती लोगों का एक ऐसा संग है जो अपने पारंपरिक लाभ जैसे सामा लोग बाद में चुड़े हैं तो सब लोग यहां पर भाई वीडियो को लायक भी कर दीजेगा अगर पसंद आ रहा है पसंद आ रहा है तो दिल से वीडियो को लाइक जरूर करिएगा यहाँ पर देख सीजिखते हैं सम्मिधान सबादवारा भारती सम्मिधान को कब पारित किया गया था चलिकी इसको option यहाँ पर बन जाएगा option B 26 नॉमबर 1949 को यह पारित किया गया था और इसको एक सब्धावर जाता है अंगी करत क्या बोलाता है अंगी करत भी इसे बोला जाता है कि कब अंगी करत किया इा यह कब बनका तयार हुआ तो option क्या बज़ेगा बी number ठीक है न और अगर यह पूछ लेता कब लागो हुआ था तो लागू जो आपका Pून्रूप से लागो हुआ वो कब हुआ था? तो 26 जनावरी 1950 26 जनावरी 1950 इसको पून्रूप से आपका लागो हुआ था है आते हैं एक लिए question को और question आप से दिया है समिधान सबा के पहले अध्यच कौन थे? समिधान सभा के पहले अध्यच इन में से कौन थे चले यहाँ पर जवाब देना है समिधान सभा के पहले अध्यच कौन थे तो बाइस को अप्शन मनेगा यहाँ पर बी नमबर डाक्टर सचिदानन सिन्हा डाक्टर सचिदानन सिन्हा जो थे वो आपके पहले अध्यच थे और इने आइस्थाई अध्यच भी कहा जाता है ठीके आइस्थाई अध्यच ने कहा जाता है हना और यहां पर एक पॉइंट और सद ले आता है कि जब समिधान का उध्गाटन हुआ था समिधान सभा का जब उध्गाटन हुआ था तो उसके भारत का एक मात राज जहां समान कोड का प्राउधान है आपने सुना होगा एक समान नागरिक सेटा सिविल कोड तो यहां पर बताते हैं कि इसका जवाब कौन सा बन जाएगा तो आपका जवाब आ रहा है यहां पर आपका जवाब कौन सा है तो यहां पर आपका जवाब के सकते हैं जो सभी धर्मे के लोगों के लिए समान रूप से लागू होता है और भारत का एक मात राज गोवा में समान सिविल कोड का प्राउधान है नेस कोशन आप से गला दिया गया है इन में से कौन भारत का कारेवाहक राजपती नहीं था वीवी गिरी डाक्टर जाकिर हुसैन नयमोर्ति हिदायतुल्ला या बिडी जत्ती तो 24 कौप्शन क्या बन जाएगा तो देखे यहां पर 24 कौप्शन भी होज़ेगा डांक्टर जाकिर हुसैन कौन थे डांक्टर जाकिर हुसैन जो कि भारत के तीसरे राजपती थे ठीके तीसरे राजपती थे ओप्शन आपका बी होज़ेगा नेस कोशन दिया गया है स्री रामनात कोविंद भारत के राजपती रहे हैं कौन से नंबर के राजपती रहे हैं चले 25 का ज अधिसरासी है 26 का जवाब दीजी साइंस का कोशन है उच्छा गया है अधिसरासी और वी रासियां जिनका केवल परिमाड होता है दीशाने होती है उन्हें अधिसरासियां कहते हैं जो की अंसर यहां पर आपका आचुका है और आपका बन जाएगा ए नमबर कारे जो कारे है आपकी अधिसरासी है कारे के साथा जैसे द्रभ्यवान दूरी समय चाल दाब सकती आवेश विदुधारा विभाव ताप आयतन यह सब आपकी क्या होती है तो आपकी अधिसरासियां ही होती है ठेके ना आगला कोशन दिया गया है निम्न मेंसे कौन सी प्रक्रिया एक रास और आपका नाभिक में प्रोट्रान और निउट्रान को बांधने वाले बलको क्या कहते हैं जो होता है और na bix behind proton और जो आपका neutron होते हैं इनको जो बांद كे रहते हैं उस bahan ब्लको क्या कहते है तो यह ठोभब नभike बल क्या होता है यह होता है इसका लायट अंसर क्या होड़ाय गदी जिसी हम लोग बोल देते हैं nuclear force क्या जाता है nucleons ठीके तो आपसन अपका D हो जेगा नेस कोशन दिया गया है यह आर्नीओ्थो लाजी का संबंद किसे है अर्नीथो लाजी का संबंद किसे है तो यह जीविग्जान की एक साका है जिसके अंतरत क्या क्या आता है पच्छियों का अध्यन क्या आता है ठीके यह में आ खता है लोगों का होता है यहां पर होताए हमाल पर कोर्शन यहां पर दिया गया है देश-भक्तीन, सवाग्ते सैंटीन, में कौन सा समास है देश के लिए भक्ती और के लिए जो आपका होता है किस में होता है कर्मधारे समास में होता है ततपुरुष समास में होता है यहाँ पर आपका सी होजेगा यहाँ पर ततपुरुष समास होजेगा देश के लिए भक्ती क्या बनेगा देश के लिए भक्ती इसका राइट अंसर आपका C हो जएगा के लिए रहना मतलब के लिए जो आपका होता है सम्मंध तत्पुरुष समास हो जएगा ठीके अगरा कोशन दिया है प्राग एतिहासिक में किस उपसर का प्रियोग हुआ है चले निकाले जल्दी से इसका क्या बन जाएगा उपसर लगा होता है अगर इसका आप निगालेंगे तो आपका बनेगा क्या प्राग निकलेगा क्या निकलेगा हाँ प्राग ऑपसर इनम्बर आपका रइट नेस celebrating है तुल्सी दाष किसकी कविता है तुल्सी दाष मुटीबोध अग्गे हरिवन स्राह बच्चन सूरिकां पार्थी निलाला की है, option बनेगा D नमबर इसका जवाब बनेगा D, तुलसी दास जो कि छायावादी के सलाका पुरुसकार, जो कि आपके सूरी कांत्री पार्था निलाला का आपका है, option आपका D हो जएगा, next question है, बहिसकार का संद्विछेत क्या होता है बहिसकार का संद्विछेत क्या हो जएगा बहिसकार, तो इसे आप तोड़ी जल्दी से जब तोड़ेंगे, तो हमने बताया था आधासा जो आपका है, ये आपके बिसर्गे में परिवर्तन हो जाता है, और बिसर्गे पहाँ लिखावट पहाँ वज यहां पर चालिस पमर बताईए को तो देख़ोrator पहीया कैसा है आपका जबाब इ मतलब आपका जवाब तो बारिस के लिहाज से वा साल ठंठन गोपाल था वाकिका भाव जो पूछा गया है इसमें से आपका भाव जो आपका है मतलब कह सकते हैं बारिस के लिहाज से वा ठंठन गोपाल जब किसी के पास कुछ नहीं होता है तो बोलते हैं बारिस नहीं होई थी इसलिए बोलते हैं चुका था option आप पर अपसी हो जएगा अगला यहां पर दिया गया गध्यांस की साब से दिया है चलिए यहां पर बताईएगा कि जी जीनसियां सब्द का भाव क्या होता है परिसान मत होना है गध्यांस कोस्टने पूरा पढ़ेंगे तो पूरा तरीके से आजाएगा तो यह इसे धीलों ने एकतरफात तोर पर रेनी दे मनाने का फैसल लिया वाकिमे लेखक ने अपनी किस विशेशता को बताया है मतलब यह भी आपका उसी से जुड़ा हुआ आपका है मतलब यहाँ पर पढ़ाई में पिछड़े से है ठीक है कली चलिए कोई बार ने यह आपका गध्यांस से जुड़ा हुआ था यहाँ पर एक आपकी पंक्ति और दी गए है कुलमला के एक गध्यांस और आपका दिया गया है जो कि आपके नींद से दिया है इसमें से छोटा सा बिलकुल गध्यांस है पढ़ लेते हैं इसके बाद इसके सही सही अंसर लगाने का प्रयास करेंगे अब ना गहरी नींद में तुम सो सकोगे गीत गाकर मैं जगाने आ रहा हूं अतल अस्ताचल तुम्हें जाने ना दूँगा परुन उदाचल सजाने आ रहा हूं कलपना में आज तक उड़ते रहे तुम साधना से सिरकर मुडते रहे तुम अब तुम्हें आकास में उड़ और यहां पर देसकते हैं तो कह सकते हैं पतन की रह पर, जो पतन की ऊर जा रहा हैं, उनको नहीं जाने देरा है और अगला question दिया गया है कि किस तरह के ब्यक्तियों को संबोधित कर रहा है कभी किस तरह के ब्यक्तियों को संबोधित कर रहा है तो यहां पर आपका 48 में मतलब कि जो जीवन की कठोर वास्तियुक्तों से बेखवर है उनकी यहां पर संबोधित कर रहा है और अगला दिया है कि कभी लोगों को क्यों जगाना चाहता है ताकि मनुस्यों में गदसीलता आ सके और वे प्रगत के पथ पर आगे बढ़ सके इसका उप्षन अपका भी हो जएगा अगेला कोशन दिया है कि अतल अस्तचाल तल तुम्हें जाने ना दूंगा पंक्ति में कौन सा लंकार है चले बताइए अतल अस्ताचल तुम्हें जाने ना दूंगा पंक्ति में जो लंकार है वो कौन सा लंकार है गध्यन से ही निकाला गया है तो देखो यहाँ पर आपके आ सब्द का अस्वरी आ वर्ण की अवरती हो रही है और इसके अनुप्रा सलंकार आपका जवाब हो जएगा डी नमबर नेश कोशन दिया है कि नेलसन मंडेला विस मानोतावादी पुरुषकार किसे दिया गया यहां पर आपका एकसर्ट का उप्षन मन जाएगा कौन सा यहां पर आपका एकसर्ट का उप्षन बी हो जएगा यह है आपके रवी गाय कवाड कौन है रवी गाय कवाड है इन्हें नेलसन मंडेला विस मानोतावादी पुरुषकार दिया गया उप्षन बी नेश कोशन है भारती सेना द्वारा हुमन राइट सिल्का प्रमुक किने बनाया गया है यह है आपके गौतम चौहान ओप्षन इसका डी हो जएगा गौतम चौहान ठीके चले काफी लोगों के करेड़ फेर की कोशन अच्छे जाते हैं 11 राज ने ग्रेट फोर्थ भना कि करमचारियों को खादी की कपड़े भेट करने का फैसला किया है जो मुक्ती दिवस कब मनाया जाता है यहाँ पर 64 का जवाब आपको याद होगा आपके 19 दिसंबर आपका होजेगा ए नमबर ठीके अगला कुशन आप से दिया है कि अर्जिंटीना में फुटवाल खिलने वाली पहली टांसजिंडर महला कौन सी है चले बताएगा यहाँ पर नाम है मारा गोमेज नाम है ओप्शन भी होजेगा जिन्नों ने अर्जेंटीना में फुटवाल खेलने वाली यहाँ बन गई है ठीके टांसजिंडर अगला है एनेम्या मुक्त भारश सुचकांक में सीस राजज कौन सा है एनेम्या मुक्त भारश सुचकांक इसमें से जो चार ओप्शन में आपका हरिणा है इसको ओप्शन अपका सी यहाँ पर हो जेगा सी नंबर ठीके अगला कोशन दया गया है कि बर्डर गावज कर ट्राफी में किन भल्लेवाजों ने सतक बनाया था यहाँ पर एक ट्रॉफी है बर्डर गावस कर ट्राफी और इसमें से बताईगा प्रिगती मैदान रेलवी स्टेशन का नया नाम इन में से कौन सा है चले अर्षट का जवाब आपने पढ़ा भी होगा कई बार हमने भी पढ़ा है इस करेंट अफेर को option आ रहा है याँ पर B number Supreme Court Metro Station क्या हो गया है प्रिगती मैदान रेलवी स्टेशन का नाम Supreme Court Metro Station रख दिया गया है option आपका B होगा राई next question दिया है कर आप से जायर अल बहर युद्ध्या भास होता है एक युद्धव्यास दिया है नाम क्या है जायर अल बहर युद्धव्यास होता है कि इन दोदेशों के बीच में तो आपके भारत और कतर के बीच होता है option क्या बन जाएगा A number भारत और कतर के बीच आपका है next question दिया गया है बिहार के राज़िपाल कौन है बिहार के राज़िपाल कौन है चले जगदी समुके हैं आनंदी बिन पटेल हैं फागु चौहान या जगदीप धनखड हैं ओप्सन आ रहा है सी नंबर यहां पर फागु चौहान आपका जवाब बिल्कुछ सही है फागु चौहान इसका आपका राइट अंसर हो जएगा नेजग वुअसर है कि सभारती महिला खिलाडी ने प्रतमवार उलमपिक खिलो में पदक प्राप्ति किया और यहां पर हमने आपकी इस्ट्याटिक जीकी में पढ़ाया भी है कि आपकी कड़म मलेस वरी están 2000 में आपकी एक कैसे हैं कि 79 kg हना इन्होंने 79 kg जो आपका वेट लिप्टिंग होता है उसमें उन्हें कांस पड़क पुड़ाप्ति किया था उप्सन भी होज़ेगा नेस कोशन दिया है कि कौन साल सहर वर्ष 2022 की सीथ कालीन उलम्पिक और पायरा उलम्पिक की मेजवानी करेगा चले 2022 की सीथ कालीन उलम्पिक और पायरा उलम्पिक इसकी मेजवानी करने वाला जो आपका है वो आपका बीजिंग है कौन है आपका बीजिंग है उप्सन अपका ए राइट होज़ेगा बीजिंग नेस कोशन दिया गया है कि भारत की आयो निका पाल निम्निकित में से किस खेल का प्रतुनित करती है यहाँ पर एक नाम दिया गया है नाम क्या है आपका आयो निका पाल है ना और यह कौन सा खेल खेलती है याद रिखे निसाने बाजी ओप्सन क्या बनेगा ए नमबर निसान पुरुषकार नहीं मिला है जोकिन अर पुधम को भी दिया है लिकिन विस मोहन भट को मैक से से पुरुषकार अभी तक नहीं दिया है और अपशन मनेगा यहाँ पर आपका सी नमबर नेस कोशन दिया है किसे पदम सिरी पुरुषकार से सम्मानित नहीं किया गया है यहाँ पर आपके देखो विद्यावालन को भी दिया है यूरा सिंग को मुहम्मद अली बेकोवे लेकिन रगुनात माले सकर को यहाँ पर पदम सीरी पुर्सकार अभी तक नहीं दिया गया है और अगरा क्वेशन दिया है कि आसोक लीलाइंड के पूर CEO और MD का क्या नाम है जिन्होंने रायल एंफिल्ड के CEO के रूप में कारिभार समाला है आसोक लीलाइंड आपने सुना होगा जो आपके ट्रक वगेरा चलते हैं रास्ते में हना बहुत बड़ी कंपनी आपकी है ट्रक के हना तो आसोक लीलाइंड के पूर CEO और MD का क्या नाम है जिन्होंने रायल एंफिल्ड के CEO के रूप में कारिभार समाला है इनका नाम क्या है औप्सने होजेगा विनोद के दासारी क्या नाम है विनोद के दासारी औप्सन आपका A right हो जाएगा अगला EB- experiments दिया गया है यहाँ पर दिया है पंडित मदन मोहन मालवी के पोते नयाय मोरति गिर्धर मालवी हाली में किस प्रिशिद विश्विद्याले संस्थान के कुलपती के रूप में नियुक्ति किये गए हैं तो देख सकते हैं नाम से अगर आपको याद हो कि कौन से विश्विद्याले के थे मदन मोहन मालवी क्योंकि इन्हों नहीं यहाँ पर बनवाया था ठीक है अगला कोर्शन आप से दिया गया है यहाँ उत्तर प्रदेश में सबसे कम छेतर फालवाला जनपत कौन सा है यहाँ पर इस्टाइटिक जीके में हमने आए यहाँ पर पढ़ाया भी है आप देख लीजेगा इन चारों में कौन सा है संत्र विदा से अपका डी हो जेगा ठीक है वह ऐसे देखा जाए तो आपका हापुड है अना क्या है भई हापुड आपका सबसे चोटा है और सबसे बड़ा जो आपका है लखेंपूर खीरी है जो कि छेत्रफल की इसाब से अगला क्वेशन आप स 14 सबिखा को पτα होगा और अगला कॉशन दिया है कि चंदप्रभावण जीव और 62 प्रदिश के किस जिले में इस्थी थैए चंदप्रभावण जीव आपसे पूछा गया है और यह आपका हिस्थी थैं कहां पर Hendit回來 लगबग सबी का जवाब यहांपर सही है लेकिन आप सब भग यही लेवल रहने वाला है और ऐसा ही पेपर आपको देखने को मिलेगा एक्जाम में भी चलिए सभी को जैहिन सभी को